नमस्कार, आप देख रहे हैं The India Top और मैं हूं आपके साथ श्रद्धा। बिहार की बात करें तो मौसम विज्ञान का कहना है कि अब बिहार में पश्चिमी विक्षोभ का असर देखने को नहीं मिलेगा। इसका मतलब यही है कि अब बिहार में ठंड कम देखने को मिलेगी। ठंड से अब राहत जल्द ही मिलने वाली है। देखिए, सुबह और शाम हल्की हल्की ठंड अभी देखने को मिल रही है। दिन के समय में अच्छी खासी धूप पूरे राज्य में देखने को मिल रही है, लेकिन अभी भी गया सबसे ठंड, गया में सबसे ज़्यादा ठंड अभी भी देखने को मिल रहा है। गया के साथ साथ जितने भी पहाड़ी इलाका है वहाँ पे ठंड अभी भी सुबह और शाम महसूस की जा रही है। हल्का कोहरा सुबह के समय में देखने को मिल रहा है। देखिए, वसंती मौसम का प्रवेश हो गया। हालांकि वसंती मौसम का असर फरवरी के पहले सप्ताह में ही देखने को मिल जाता है, लेकिन अब सब अभी का जो समय है वो सेकेंड दूसरा हफ्ता जो है, सेकेंड वीक कहें तो फरवरी की सेकेंड वीक से वसंत का असर देखने को मिल रहा है। कुछ समय के बाद पतझड़ का भी असर देखने को मिलेगा, पतझड़ देखने को मिलेगा पूरे राज्य भर में और मौसम में अनेकों बदलाव देखने को मिल सकते हैं। ठंड कम होती हुई नजर आ रही है, तापमान में भी दो से तीन डिग्री बढ़त देखने को मिल रही है। शनिवार को यानी कि कल पूरे बिहार में न्यूनतम तापमान सामान्य से दो से चार डिग्री कम और अधिकतम तापमान सामान्य से एक से तीन डिग्री कम चल रहा है। पछुआ आठ से पछुआ हवा की अगर बात करें तो पछुआ हवा आठ से दस किलोमीटर प्रति घंटे की रफ्तार से चल रही है। शनिवार को सबसे ज़्यादा ठंड गया में देखने को मिला, जहां का न्यूनतम तापमान आठ दशमलव दो डिग्री सेल्सियस चल रहा है। वहीं अगर बात करें राजधानी पटना की, नालंदा, नवादा, अररिया, बांका, सीतामढ़ी और बेगूसराय में न्यूनतम तापमान 10 डिग्री या इससे कम रहा। हालांकि रविवार की रात के बाद तापमान सामान्य की ओर बढ़ने लगा, यानी कि आज रात से शनिवार रविवार की रात से तापमान सामान्य की ओर बढ़ते हुए नजर आएगा। आईएमडी के क्षेत्रीय निर्देशक विवेक सिन्हा ने बताया है कि पछुआ की वजह से ठंड की कनकनी अब खत्म हो जाएगी, वसंत का वास्तविक वातावरण देखने को मिलेगा, महसूस होगा। उन्होंने साथ ही यह भी बताया कि पश्चिमी विक्षोभ की दस्तक से अभी तक सामान्य से कम तापमान चल रहा था, धीरे-धीरे अब तापमान सामान्य हो रहा है। मौसम में अब कोई भी बड़ी उठापटक की संभावना नहीं है। आईएमडी के रिपोर्ट के मुताबिक अब पछुआ हवा के चलने से तापमान में अधिक गिरावट देखने को नहीं मिलेगी। वेस्टर्न डिस्टर्बेंस का असर अब नहीं के बराबर है, वेस्टर्न डिस्टर्बेंस अब नहीं देखने को मिलेगी। इस वजह से भी अब तापमान में गिरावट देखने को नहीं मिलेगी। तापमान जो सामान्य तापमान है अब वही देखने को मिलेगा और पछुआ हवा के चलने से अब कोई खास उठक पटक देखने को नहीं मिलने वाली है। तापमान में कुछ खास बदलाव देखने को नहीं मिलेगा, यानी कि अब ठंडी से राहत मिलने वाली है। खासकर अगर बीते दो दिन से देखें तो दिन के समय में धूप, अच्छा खासा धूप पूरे प्रदेश भर में देखने को मिल रहा है। राजधानी अगर पटना की बात करें तो यहाँ भी दिन के समय में अच्छी खासी धूप देखने को मिल रही है। हालांकि सुबह और शाम के समय में, रात के समय में हल्की हल्की ठंड अभी भी महसूस की जा रही है। 10 किलोमीटर की रफ्तार से पछुआ हवा भी चल रही है। फिलहाल इस खबर में इतना ही। आप देख रहे हैं The India Top. धन्यवाद।